exercise 6.4 देख रहे हैं question number 1 है क्या यह possible है इस triangle की जो side है क्या इनकी side इस तरीके से हो सकती है इसमें अभी क्या करना है ध्यान दिजेगा कि जब भी एक triangle है तो जो sum है length किसी दो side का वो तीसी side से a triangle is possible ट्रैंगल तभी possible होता है जब एक ट्रैंगल के दो side की जो length है वो 30 side से ज़ादा होती है 30 side से ज़ादा होती है तो हम इसमें करते कैसे हैं करेंगे कैसे हमारे पास जैसे first वाला है 2-3-5 तो हम क्या करेंगे इन दोनों को जोड़ के देखते है इससे बड़ी है इन दोनों को जोड़के दिखेंगे इससे बड़ी है और इन दोनों को जोड़के जो दो और पांच इसको जोड़के दिखेंगे कि इससे बड़ी है तिससे वाले से तो टू प्लस त्री हमने किया क्या ये पांच से बड़ा है तू प्लस पांच किया ये क्या तीन से बड़ा है येस तीन से पांच किया तो येस आ गया और हमने ये कहा कि जब एक बार भी ये नो आ जाए ये जब भी एक बार नो आ जाए तो ट्राइंगल पॉसिबल नहीं होगा और यहां पर देखेगा ती दूसरा आले में देखिए छे और तीन को जोड़िए क्या ये साथ से उपर है जी छे और साथ को जोड़िए और ये क्या तीन से उपर है क्योंकि ये तेरा तीन से उपर है ऐसे तीन और साथ को जोड़िए दस आता है दस के छे से उपर है हाँ तो ये तीनो यस आ गए हमने का येस ट्राइंगल इस पॉसिबल जो हमने यहाँ पर लाइन कही वो उसके हिसाब से ये ठीक नहीं बैठता हाँ ये ज़रू ठीक है अगला जो है छे तीन दो इसमें भी एक काम करें छे और तीन को जोडेंगे छे से बड़ा हो गया नहीं है ये पाँच है छे से बड़ा नहीं है इसका मतला एक क्रीक पॉसिबल लमा अब क्रीक आप वाल ठीक एनि पॉइंट ओ इन दी और ये डॉट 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 ये जॉइनिंग दिख रही है अब देखेगा कि इसमें सबसे पहले हमने जॉइन जब कर दिया तो पहले तो ये कहा OP प्लस OQ क्या greater than है अगर ये इससे greater है अगर ये दोनों greater है तो कैसा होगा तो देखेए OP और OQ ये दोनों जोड के इससे बड़े है तो इसका मतलब triangle possible है अगले में आईए OQ और OR OQ और OR इनको जोड़ेंगे ये इससे बड़े है तो triangle possible है और अगर हम देखेंगे कि हम इन दोनों को जोड़ेंगे OR और OP ये RP से बढ़ा हो गया तो ROP ये triangle बनाना है ये AM है ये एक median है triangle का ABC AM एक median है triangle इसका ABC का तो क्या AB BC AB BC और CA क्या ये बड़े है twice AM से अगर AM median है triangle ABC का तो क्या ये तिनों को तिनों साइडों का गर जोड़ दो तो ये जो A और M की जोइनिंग है ये तिनों की जोड़ इससे बड़ा है हमको इसको sides consider करना है triangle की कौन सी ABM ये वाला triangle और ये वाला triangle AMC तो आप देखिए इसमे कि जो पहले मैंने बताया था कि जो sum of length of honey two sides in a triangle should be greater than the length of the third side किसी भी triangle में ये तभी possible है जब इसका इसका sum इससे बड़ा हो इसका इसका sum इससे बड़ा हो और इसका sum इससे बड़ा ये हम पहले देख चुगे तो इस triangle में आते हैं इस triangle में AB ये वाला ही लाइन और मैं तेरा color change करता हूँ आप आप और अच्छे समरता है तो जो हमने तो triangle लिए इसमें आप देखेगा कि ये वाला side AB और ये B हैं इन दोनों को जोड़िए ये greater है AM से पहला हो गया AM से देखिए इसमें AC इस वाले को और इस MC को जोड़िए ये किससे निकल जाएगा उपर ये AM से उपर निकल जाएगा इन दोनों को जोड़ के देखिए मतलब ये side इससे जोड़ दीजे ये side इससे जोड़ दीजे तो क्या है AB प्लस BM प्लस AC प्लस MC AM प्लस AM to AM लेकिन BM प्लस MC ये BM तो BM और MC दोनों बराबर है और MC को जोड़ेंगे तो BC आएगा तो AB प्लस AC प्लस BC BM प्लस MC की जगह हम सीधा BC रख सकते हैं ये पुरा BC रख सकते हैं तो BC आएगा इन दिनों को जोड़ेंगे ये greater than निकल जाएगा तो AM से ये हम चाह रहेते हैं तो this condition is true तब अगला है ABCD कोई कॉड़िलेटर है आपको बताना है AB परेवे कॉड़िलेटर दिखा लेका हूँ ये AB ये वाली साइड BC ये वाली साइड और CD और DA ये चारू साइड को जोड़ेंगे तो ये उपर निकलनी चाहिए AC इस साइड और ये BD डाइगनल के जोड़ को अगर इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये पुरा जोड़ जो साइड होगा है वो डाइगनल से उपर निकल जाएगा है क्या ये ऐसा है तो इसमें भी ऐसी करेंगे जो हमने पहले लिया था हम अलग-अलग ट्राइंगल लेते है और ट्राइंगल की सिचुएशन तो हम जानती है सबसे बड़े ट्राइंगल हम ये ABC ले रहे हैं ये ABC ABC ले रहे हैं तो AB प्लग BC AC से उपर है हमने ये ट्राइंगल क्यों लेगा है आप दो सकते हैं यह छोटा triangle क्यों नहीं है हमारा काम नहीं बनेगा, हमें एक तो side चाहिए जो यहाँ पर दी होई है, और हमें diagonal चाहिए तो हम यह side और diagonal अगर हम लेंगे तो हमको यही triangle लेना पड़ेगा ABC, इसलिए हमने यह triangle लिया है तो AB प्लस BC, यह किससे बड़ा हो जाएगा AC से, यह पहनी condition हो गई अब हम triangle ADC ले रहे हैं यह रहा, ADC इसमें AD प्लस DC, यह दोनों side किससे उपर निकल जाएगा AC से अब आईए, यह triangle DCB में DCB में क्या होगा, यह D है, यह C है, यह B है यहने कि हम इस triangle की बात कर रहे हैं DCB, इस triangle की बात कर रहे है इसमें DC प्लस CB, यह उपर निकल जाएगा DB से, यह भी हो गया अब एक और triangle बचता है ADB, यह रहाट रहाएगा ADB इसमें इस side को जोड़िए, इस side को जोड़िए और एक और AB और आगया तो 2AB हो गया, ICBC दोबर आगया ऐसा AD दोबर आगया, ऐसा DC दोबर आगया सब दोबर आगया, तो कहा हूँ लिजा AB plus BC plus AD plus DC अब दाय हाँ पर जाते हैं यहाँ पर BAC दोबर है, DB दोबर है तो तो बहार में लिजा, EC plus DB दो-दो cancel कर दीजिए नोगों साब से तो ultimately क्या आ गया AB प्लस BC प्लस AB प्लस DC यह किससे बढ़ा है AC प्लस DB से तो इसका उनलब यह true है पाच्वे में आ है ABCD एक कॉड़िलेटरल है इसमें पूछा गया है कि Is AB प्लस BC क्लस CD प्लस DA यह less head to AC प्लस DB से अगें यह line आपको ज़रूर पता होनी चाहिए यह condition आपको ज़रूर पता होनी चाहिए यह हम already कर चुके है just now अभी हमने देगा लेकिन यहाँ पर AB AB, BC, DC और DA जो है वो twice less than twice AC प्लस VD हमने exactly same काम किया exactly same काम किया लेकिन इस बार हम ट्राइंगल यह छोटे बने रहेंगे A, O, B बड़ा A, O, B लेंगे इसमें A, O, B में हम OA प्लस OB इसको बड़ा दिखाएंगे AB से तो OA प्लस OB किससे बड़ा दिखा रहें यह बड़ा का sign लेफ में लेफ में दिया है यह OC प्लस OD इससे छोटा होगा और DA यह वाले ट्राइंगल प्लस OA बड़ा होगा DA से तो चारो आगे अब इंको आइड कर लेज़े यह चारो को आइड कर लेजे यह चारो को आइड कर लेजे लेकिन AO प्लस OC है क्या AO प्लस OC तो AC है और DO और OB क्या है यह तो DB है न यह कुल मिला के DB है यह कुल मिला के AC है तो यह AC और DB रिख भी ज़िए आपकी यह equation आ रहे अगला है length of two sides of a triangle are 12 and 15 दो side DO है between what to measure should the length of the third side fall तीसरी जो length है वो किसके बीच में होने चाहिए तो उसको समझेगा कि जो sum है length का किसी भी दो side का वो हमेशा बड़ा होना चाहिए तीसरी side हो चाहिए किसी को भी जोड़ लिए हमको 2 side दिये हैं 12 और 15 तोनों को जोड़िए 27 तो तीसरी तीसरी जो side है कि हमें इंदों को जोड़ा एक condition और है कि जो तीसरी side cannot be less than the difference of the two sides इससे ये छोटी होगी और किस से कम नहीं हो सकती इंदों के difference है तो 15 से 12 निकालिए कितना हैगा 3 तो जो तीसरी जो side है उसका वो किस के दर्मियान होगी तो 3 और 27 के बीच बीच बहुत है तीन से बड़ी होगी और 27 से छोटी होगी ये length जो है third side का L3 कर देता हूं ये उत्तर होगा तो ये एक और exercise हमने देखी बहुत शुक्रिया बहुत मैं परियाब सभी की